नमस्कार दोस्तों, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel M S advisor में। और दोस्तों, यहाँ जो बड़ा अपडेट आ रहा है समान काम और समान वेतन को लेके कि यहाँ पे हाईकोर्ट ने जो है डायरेक्ट रूप से कह दिया है कि जब योग्यता एक है, बच्चे एक है, काम भी एक है, तो वेतन और समान क्यों, यानी कि समान काम और समान वेतन पे जो है हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया है कि सभी शिक्षकों को जो है वेतन समान दिया जाए। तो ये हिंदुस्तान का ई न्यूज़ पेपर है, इसके माध्यम से पूरा डिटेल में जानेंगे कि इसमें क्या दिया गया है। इसमें अगर देखें तो हेडलाइन जो दिया गया है, बिहार में शिक्षकों के समान वेतन मान पर रोक नहीं। और फिर नीचे जो डिटेल में लिखा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने बिहार में पंचायत के जरिए चुने गए शिक्षकों को नियमित अध्यापकों के बराबर वेतन देने के हाईकोर्ट के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। तो यहाँ पे अगर देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है हाईकोर्ट के द्वारा जो आदेश दिया गया था उन पे जो है रोक लगाने से इनकार कर दिया है। और आगे देखें तो लिखा गया है, मामले में न्यायालय के मुख्य सचिव की अध्यक्षता में समिति बनाने का आदेश दिया है। यह समिति देखेगी कि इन शिक्षकों को नियमितों में समान वेतन देने के लिए क्या कुछ और परीक्षा आदि लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पे एक कमेटी बनेगी जो कि यहाँ डिसाइड करेगी कि जो भी शिक्षक है जिनको कि समान वेतन दिया जाएगा तो क्या उन सबों का जो है यहाँ पे परीक्षा लेना पड़ेगा या फिर परीक्षा नहीं लिया जाएगा या फिर क्या जो है उसका प्रोसेस होगा। तो ये जो कमेटी है ये यहाँ पे डिसाइड करेगी। और फिर आगे लिखा है, मामले की सुनवाई पंद्रह मार्च को होगी। तो पंद्रह मार्च को जो है मामले की आगे सुनवाई होगी। जस्टिस ए के गोयल और यू यू ललित के पीठ ने कहा कि वेतन आज नहीं तो कल बराबर तो करना ही होगा। तो यहाँ पे देखिए जो भी पीठ है उन्होंने भी यहाँ पे कह दिया है कि वेतन जो है आज नहीं तो कल जो बराबर करना ही होगा। यहाँ पे देखिए कुछ समय जरूर लग रहा है, लेकिन सरकार को जो है सभी का वेतन यहाँ पे समान जो है करना ही होगा। और आगे लिखा है, ये शिक्षक राज्य के कुल शिक्षकों का साठ फीसदी हैं। न्यायालय ने कहा है कि ये असमानता उचित नहीं है, उन्हें बराबरी पर लाना ही होगा। पंचायत के जरिए दो हज़ार छह में और इससे पूर्व चुने गए साढ़े तीन लाख शिक्षकों को एक समान वेतन देने के लिए सरकार को दस हजार करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च करने होंगे। तो यहाँ पे सरकार को जो है एक समान वेतन देने के लिए जो है कम से कम जो है दस हजार करोड़ रुपए जो यहाँ पे अतिरिक्त खर्च करने होंगे। और यहाँ ऊपर देखें तो लिखा गया है, हाईकोर्ट ने असमानता पर उठाया था सवाल। मामले में पटना हाईकोर्ट ने आदेश दिया था कि जब स्कूल एक है, योग्यता एक है, बच्चे एक है, काम भी एक है, तो वेतन असमान क्यों। तो यहाँ पे देखिए हाईकोर्ट ने जो है क्लियर रूप से बोला था कि जब जो है काम एक है, स्कूल एक है, योग्यता एक है, तो फिर वेतन जो असमान क्यों मिले। और आगे लिखा है, राज्य सरकार ने इस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देते हुए कहा कि इससे राज्य पर अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। और नीचे देखें तो लिखा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को भी पार्टी बनाया। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में केंद्र सरकार को भी पार्टी बना दिया है। और A S G P S Narasimha ने कहा है कि वह सुनवाई के दौरान अदालत में मौजूद रहे। बता दें कि पटना हाईकोर्ट ने इकतीस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को दिए आदेश में इन शिक्षकों को नियमित शिक्षकों के बराबर वेतन देने का आदेश दिया था। तो यहाँ पे हाईकोर्ट ने जो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को जो है ये आदेश दिया था कि सभी शिक्षक को जो है वेतन यहाँ पे समान दिया जाए।
लेकिन सरकार के द्वारा यहाँ बोला गया था कि अट्ठाईस हजार करोड़ का जो है ज़्यादा जो है भारत सरकार पर पड़ जाएगा, इसलिए इस मामले को जो है सुप्रीम कोर्ट में दिया गया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है हाई कोर्ट के आदेश को रोक लगाने से इनकार कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए आज नहीं तो कल जितने भी शिक्षक हैं सभी को जो है समान वेतन मिलेगा। और यहाँ पे नीचे देखें तो जो भी ए के गोयल जस्टिस है उन्होंने यहाँ पे कहा है वेतन आज नहीं तो कल बराबर तो करना ही होगा। ये शिक्षक राज्य में कुल शिक्षकों का साठ फीसदी हैं, यह असमानता उचित नहीं है, उन्हें बराबरी पर लाना ही होगा। तो जस्टिस ए के गोयल जी ने यहाँ पे डायरेक्ट रूप से कहा है कि आज नहीं तो कल जो है सभी को समान वेतन देना ही होगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट रूप से जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी बोल दिया गया है कि सभी शिक्षकों को यहाँ पे समान वेतन दिया जाए। और यहाँ पे जो है एक कमेटी का गठन होगा जो कि डिसाइड करेगी कि जो भी शिक्षक हैं तो उन शिक्षकों का यहाँ पे जो है एग्जाम लेना पड़ेगा या फिर क्या करना पड़ेगा, तो आगे जो भी कमेटी है वो यहाँ पे डिसाइड करेगी। तो, तो दोस्तों यही था आज का बड़ा अपडेट बिहार में शिक्षकों के समान वेतन को लेकर। और दोस्तों आगे अगर कोई भी अपडेट आता है तो आपको इसी तरह से यहाँ पे वीडियो के थ्रू बता दिया जाएगा। दोस्तों इसी तरह के वीडियो के साथ बढ़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का लाल बटन दिख रहा होगा, उसको आप क्लिक कर दें। उसके बाद एक नोटिफिकेशन का बेल आएगा, उसे भी क्लिक कर दें, तो उससे हमारा आने वाला वीडियो जो है आपको बिल्कुल फ्री में सबसे पहले मिलता रहेगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप या फिर इंस्टाग्राम ग्रुप पर जरूर से शेयर भी करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।